नमस्कार दोस्तों, आज के एपिसोड में हम standard ninth mathematics part one chapter two real numbers में जो एक्सरसाइज है, जो प्रैक्टिस सेट 2.4 है, वो सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, multiply under root three in bracket under root seven minus under root three. देखो सीधा सीधा मल्टीप्लीकेशन करना है। हमने देखा था अगर हमारे पास अंडर रूट ए है और अंडर रूट बी है तो उसका मल्टीप्लीकेशन क्या आएगा, under root A into B. बस फिर इसी का इस्तेमाल करके हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है। सबसे पहला आंसर क्या आएगा, देखो under root three under root seven, तो under root twenty one minus under root three three nine, इतना क्लियर है। अब देखो अंडर रूट ट्वेंटी वन को हम और सिंप्लीफाई नहीं कर सकते क्योंकि वो स्क्वायर नहीं है किसी चीज का, तो इसको ऐसे ऐसे रहने देते हैं, ठीक है। अंडर रूट ट्वेंटी वन ये रहेगा जैसे कि तैसे, माइनस अंडर रूट नाइन जो है इसको हम थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। अब यूजुअली हम ऐसे ही लिखेंगे, जब आप इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जाएंगे तो आपको और एडवांस्ड मैथमेटिक्स में अंडर रूट नाइन को प्लस या माइनस रूट थ्री लिखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप आइडियली देखें तो minus three into minus three is equal to nine होता है और three into three is equal to भी नाइन होता है। तो जब मैं नाइन का स्क्वायर रूट लिखूं वो या तो प्लस थ्री आएगा या फिर माइनस थ्री आएगा, दोनों आते हैं। लेकिन आपके स्टैंडर्ड में, आपके सिलेबस में अभी सिर्फ आपको पॉजिटिव लिखना है, ठीक है। चलो सेकंड एग्जांपल देखते हैं, क्या कह रहा है, under root five minus under root seven under root two. तो यहाँ यहाँ पे देखो दोस्तों फाइव और टू का multiplication ten minus under root fourteen, simple. चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल, यहां पर क्या बोल रहे हैं, यहां पर तो भाई दो और दो चार टर्म्स है हमारे पास, तो सीधा सीधा मल्टीप्लीकेशन करते हैं, इसका इससे इससे और इसका इससे इससे। पहले इस टर्म का इस ब्रैकेट से मल्टीप्लीकेशन करते हैं, थ्री रूट टू और four root three, three four जा ट्वेल्व अंडर रूट टू थ्री जा सिक्स माइनस, क्योंकि माइनस का मल्टीप्लीकेशन है, three root two into root two क्या हो गया, थ्री रूट फोर हो गया, रूट फोर मतलब टू, थ्री टू जा सिक्स। उसके बाद माइनस, ये देखो अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, under root three under root three ये हो गया थ्री, थ्री को फोर के साथ मल्टीप्लाई करो ये हो गया ट्वेल्व, ये माइनस माइनस प्लस हो गया दोस्तों यहाँ पर under root three under root two under root six हो गया। अब देखो ट्वेल्व अंडर रूट सिक्स है और अंडर रूट सिक्स है तो वो क्या हो गया, थर्टीन अंडर रूट सिक्स हो गया।
Minus six minus twelve है, ये माइनस एटीन हो गया, यही हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू हमें कह रहा है दोस्तों रैशनलाइज द डिनोमिनेटर। यहाँ पर हमारे पास चार एग्जाम्पल है, चारों के चारों एग्जाम्पल को अगर आप सही से देखोगे तो चारों एग्जाम्पल में डिनोमिनेटर में हमें बाइनोमियल क्वाड्रेटिक सर्ड दिखेगा। जब हमने रैशनलाइज द डिनोमिनेटर में सीखा, क्या सीखा हमने, जो डिनोमिनेटर है अगर वो बाइनोमियल क्वाड्रेटिक सर्ड है तो हम क्या करेंगे, उस बाइनोमियल क्वाड्रेटिक सर्ड को उसकी कॉन्जुगेट पेयर से मल्टीप्लाई करेंगे। यही करना है। यहीं पर भी देखो root seven plus root two, इसकी कॉन्जुगेट पेयर क्या होती है, root seven minus root two, तो हम उस पेयर से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों जगह पे, under root seven plus under root two into under root seven minus under root two divide by under root seven minus under root two. अब ये तो न्यूमरेटर में वन के साथ मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, उसको जैसे कि तैसे लिख देंगे हम, under root seven minus under root two. Denominator में देखो a plus b a minus b क्या आएगा, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर मतलब रूट सेवन का स्क्वायर क्या आएगा सेवन, माइनस बी का स्क्वायर रूट टू का स्क्वायर क्या आएगा टू, ऐसे लिख दिया। इसी को हम आगे जाके ऐसे सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं, under root seven minus under root two divided by five. ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, three divide by two root five minus three root two. यहां पर a माइनस बी है तो a प्लस बी इसके कॉन्जुगेट पेयर हो जाएगी। सीधा सीधा मल्टीप्लाई करते हैं, three divide by two root five minus three under root two into multiply करते हैं सीधा सीधा two under root five plus three under root two ऊपर भी और two under root five minus three under root two नीचे भी, प्लस प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे सेम ही नंबर से ऊपर नीचे। अब हमारा आंसर क्या आएगा, देखो यहां पर तीन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो six under root five plus three three जा नाइन अंडर रूट टू। यहां पर देखो denominator a minus b a plus b, a का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर हो गया चार, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर हो गया पांच, चार इंटू पांच ये हो गया ट्वेंटी, माइनस इसका स्क्वायर तीन का स्क्वायर क्या आता है नौ, अंडर रूट टू का स्क्वायर क्या आता है टू, नाइन इंटू टू ये हो गया एटीन। तो हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा दोस्तों, six under root five plus nine under root two divided by twenty minus eighteen is equal to two. ये हमारा फाइनल आंसर, राइट। चलो अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, four divided by Seven plus four root three, इसको मल्टीप्लाई करते हैं इसके कॉन्जुगेट पेयर से, seven minus four root three divide by seven minus four root three. क्या आएगा आंसर देखो, न्यूमरेटर में सीधा सीधा मल्टीप्लाई करते हैं, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट माइनस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन रूट थ्री। डिनोमिनेटर में देखो seven plus four root three, seven minus four root three, seven का स्क्वायर क्या आएगा दोस्तों फोर्टी नाइन माइनस इसका स्क्वायर फोर फोर ज़ा sixteen into three forty eight is equal to one ही आता है, forty nine minus forty eight one ही आएगा, राइट। तो इसको हम अगर नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। तो फाइनल आंसर क्या आएगा, twenty eight minus sixteen under root three, ये हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। और अगला वाला देखो, ये लास्ट, ये क्या कह रहा है, under root five minus under root three, under root five plus under root three. Denominator में root five plus root three है, इसकी conjugate pair root five minus root three आती है, तो इसी से मल्टीप्लाई कर लेते हैं डायरेक्ट, ठीक है। Under root five minus under root three into under root five minus under root three, ये देखो ये डिनोमिनेटर की कॉन्जुगेट पेयर है, ठीक है। और हम यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं under root five plus under root three पहले ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में under root five minus under root three. ये तो देखो सीधा सीधा ए ए ऐसे हो गया, मतलब ये जो टर्म है वो जो टर्म है सेम ही है, तो हम इसका सीधा सीधा स्क्वायर करते हैं। तो स्क्वायर क्या आएगा दोस्तों, A square minus two A B plus B square आएगा। ए स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारे पास five, minus two A B क्या हो जाएगा minus two into under root fifteen plus B square क्या आएगा three divided by A A plus B A minus B, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर क्या आएगा फाइव माइनस थ्री। तो फाइनल आंसर क्या बन जाएगा दोस्तों, five plus three eight, five plus three eight minus two under root fifteen divided by two. इसी को हम आगे जाके four minus under root fifteen ऐसे लिख सकते हैं। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। इस तरीके से हमें किसी भी डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना है, ठीक है। ये तो हो गए अपने एक्सरसाइज में जो थे वो क्वेश्चन। अब मैं आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन देता हूं, three root seven divided by root five minus six, इस एक्सप्रेशन के डिनोमिनेटर को आपको रैशनलाइज करना है, ठीक है दोस्तों। इसका आंसर आपको ढूंढना है, कमेंट सेक्शन में लिखना है। मैं चेक करूंगा कमेंट सेक्शन में किसने क्या आंसर लिखा है। अगर आपका आंसर कमेंट सेक्शन में सही आता है तो आपको ये पूरा एक्सरसाइज, ये पूरा प्रैक्टिस सेट अच्छे से समझ गया ऐसे हम मान सकते हैं। इसमें कुछ भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगर आपको अर्जेंट में कुछ पूछना है आप मुझे सोशल मीडिया पर मैसेज करके पूछ सकते हो। आपको पढ़ाई से रिलेटेड किसी भी चीज़ में कोई भी डाउट है, डिस्कस करना है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। मैं और बाकी सारे अपने स्टूडेंट्स उसी टेलीग्राम ग्रुप में सब कुछ डिस्कस करते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक आप हंसते रहो, खेलते रहो और हमेशा की तरह सीखते रहो।